Hello students, welcome to Katyayan Academy. बहुत बहुत स्वागत है Katyayan Academy के इस लाइव सेशन में। Class 9th के स्टूडेंट्स की आज क्लास है और आज हम chapter first that is improvement in crop production में हम आज लेक्चर जो हमारा फोर्थ है, है ना, इम्प्रूवमेंट इन फूड रिसोर्सेज का, हम वो फोर्थ लेक्चर डिस्कस करेंगे। लेकिन उसके पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि जो education awareness programme Katyayan group of institutions ने लॉन्च किया हुआ है, Katyayan Academy ने लॉन्च किया हुआ है, ये बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। इसमें अलग-अलग सिटीज़ के वेरियस स्कूल्स, बहुत सारे स्कूल्स जुड़ रहे हैं हमसे और साथ ही बहुत सारा सपोर्ट हमें प्यारे प्यारे बच्चों से मिल रहा है। इस ग्रुप को, Katyayan Academy group of institutions के इस Katyayan Academy ऐप यानी यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब करिए, वीडियोस को लाइक करिए और Education Awareness Program में एक्टिवली पार्टिसिपेट करिए ताकि हर बच्चे तक ये एजुकेशन पहुंच सके, हर बच्चे तक प्रॉपर एजुकेशन डिलीवर की जा सके without any fees, that is free of cost. चलिए, सो बहुत सारे प्यारे प्यारे बच्चे हमसे जुड़ चुके हैं भैया। सिद्धार्थी पांडे, ओके बेटा, good afternoon, hello. Harsh Verma, good afternoon भैया Harsh, and Swastik Dwivedi, hello and good afternoon to all of you. चलिए, तो आज की क्लास को हम आगे बढ़ाते हैं और स्टार्ट करते हैं। बच्चों तैयार हैं आप सभी लोग? चलिए, तो सबसे पहले हम देखेंगे कि आज हमें पढ़ना क्या है। Class 9th बायोलॉजी में हमें इम्प्रूवमेंट इन फूड रिसोर्सेज को देखना है। आज इसका लेक्चर 4 है, है ना। तो इस लेक्चर 4 में हमें आगे के जो बचे हुए टॉपिक्स हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, जैसे कि हम क्रॉप की वैरायटी के इम्प्रूवमेंट के बारे में बात करेंगे कि how we can, we can improve the quality of the crop, that is variety of the crop. So और उसकी नीड क्यों होती है, ये सारी बातें हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए आज के लेक्चर को स्टार्ट करते हैं और डिस्कस करते हैं बच्चों क्रॉप वैरायटी इंप्रूवमेंट। और मयंक कुमार आ चुके हैं। हेलो मयंक जी, बहुत बहुत स्वागत है Katyayan Academy के इस लाइव सेशन में। आप जुड़ जाइए हमारे साथ में और फटाफट से सीखते रहिए। क्लास 9 का ये बहुत ही अच्छा और इम्पोर्टेंट चैप्टर जिसका नाम है क्रॉप वैरायटी इंप्रूवमेंट। क्या नाम है? क्रॉप वैरायटी इंप्रूवमेंट, ठीक है ना। Now breeders search for individual plants, है ना। जो ब्रीडर्स होते हैं वो इंडिविजुअल प्लांट के लिए सर्च करते हैं, क्योंकि एक्चुअली में यहाँ पे क्रॉप की वैरायटी के इंप्रूवमेंट की बात हो रही है बच्चों। क्रॉप की वैरायटी को कैसे हम इंप्रूव कर सकते हैं। अब ध्यान देने वाली बात यहाँ पे ये है कि जो क्रॉप की वैरायटी, इसको इंप्रूवमेंट की रिक्वायरमेंट क्या है। वैरायटी इंप्रूव होगी तो प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी और साथ में वैरायटी के चेंज होने के साथ साथ, प्रोडक्टिविटी बढ़ने के साथ साथ उसकी खास बात यह है कि उससे मिलने वाला जो फूड होगा उसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू बढ़ेगी, ठीक है ना, जो हमारे लिए बहुत प्रॉफिटेबल होगा। दैट इज इस काम के लिए जो प्लांट ब्रीडर्स होते हैं, जो प्रोफेशनल होते हैं, एग्रीकल्चरल साइंटिस्ट होते हैं, वो इंडिविजुअल प्लांट्स को क्या करते हैं, सर्च करते हैं जिनमें डिजायरेबल कैरेक्टर्स पाए जाएं। वो चाहते हैं कि ऐसा प्लांट मिले जिसमें ज़्यादा ग्रेन हो, ग्रेन का साइज लार्ज हो। वो ऐसे प्लांट्स को पहले इंडिविजुअली सिलेक्ट करते हैं, ऐसे प्लांट्स को ढूंढते हैं जिसमें डिजायरेबल ट्रेट्स हो। और फिर जो दो मोस्ट डिजायरेबल ट्रेट्स होते हैं वो होता है क्वालिटी ऑफ फूड, फूड और क्वांटिटी ऑफ फूड, यानी कि, कि फूड की, प्लांट की क्वांटिटी क्या है, यानी ज़्यादा क्वांटिटी में, यानी कि जो हाई यील्ड है वो हमको क्रॉप से मिले, उस प्लांट से मिले। हाई यील्ड का मतलब ज़्यादा पैदावार, ज़्यादा अनाज, ज़्यादा प्लांट्स, यानी ज़्यादा प्रोडक्टिविटी कम एरिया में हो जाए। And natural resistance to disease, ये दो मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट होते हैं कि भैया नेचुरल रेजिस्टेंस आ जाए प्लांट में। डिसीज रेजिस्टेंस बहुत ज़रूरी होता है बच्चों प्लांट्स के लिए। अरे बाप रे, बहुत सारे बच्चे आ चुके इतनी देर में, तो बिल्कुल सब लोग कूद पड़े, है ना। तो बहुत अच्छी बात है, बहुत खुशी की बात है भाई। कौन कौन है देखते हैं भाई। शांतनु गुप्ता, गुड आफ्टरनून जी भैया शांतनु जी, बहुत बहुत स्वागत है Katyayan Academy के इस लाइव सेशन में, आप हमसे जुड़ गए हैं, ठीक है ना। और सत्येंद्र चौहान है जी, हेलो जी सत्येंद्र जी, बहुत बहुत स्वागत है। जैद अहमद, हेलो जैद, आप फिर से जुड़ चुके हैं, जैद को तो पहचान गए। आकाश गुप्ता, जैद पिछले क्लास में भी आए थे हमारे। आकाश गुप्ता, बहुत बहुत स्वागत है भैया, good afternoon Akash. And Shresth, है ना, हेलो श्रेष्ठ। एंड सुबी सिंह भी लास्ट क्लास में थी, सुबी गुड आफ्टरनून बेटा। और श्रेष्ठ हो गया, गुड आफ्टरनून। और हनीफ को भी जानते हैं, हनीफ भी आते हैं क्लास में। चलो भैया, hi hello and good afternoon to all of you. चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और अब हम डिस्कस करते हैं क्रॉप वैरायटी इंप्रूवमेंट के बारे में। बच्चों, क्रॉप की वैरायटी को इंप्रूव करने के लिए बहुत सारी कोशिशें की गई, वो इसलिए की गई ताकि क्रॉप की वैरायटी अच्छी हो सके, क्रॉप का इंप्रूवमेंट हो सके, क्रॉप से ज़्यादा ज़्यादा प्रोडक्टिविटी हमको मिल सके, यानी कि ज़्यादा ज़्यादा पैदावार हो सके ग्रेन्स की, यील्ड बढ़ सके और डिसीज रेजिस्टेंस भी बढ़ सके। ऐसे जो ट्रेट्स जो कि ओकेशनली कभी-कभी स्पॉन्टेनियसली कभी-कभी क्रॉप में आ जाते थे by the process known as mutation. Mutation एक ऐसा प्रोसेस है जिसके थ्रू स्पॉन्टेनियसली बहुत सारे ट्रेट्स आ जाते थे। Plant breeders select plant varieties with desired characters. जो प्लांट ब्रीडर्स हुआ करते थे वो डिजायर्ड वैरायटी को, अ, या डिजायर्ड कैरेक्टर को सिलेक्ट करते थे एंड क्रॉस देम, उनको क्रॉस कराते थे। The developed offsprings combine the attributes of both parent. और जो डेवलप्ड ऑफस्प्रिंग्स हुआ करते थे वो दोनों, अ, पेरेंट्स के, अ, कैरेक्टर्स को, एट्रीब्यूट्स को, प्रॉपर्टीज को कंबाइन करा दिया जाता था उसमें। यानी कि हमने दो अलग-अलग कैरेक्टर्स वाले प्लांट्स को सिलेक्ट किया जिसमें दो अच्छे अलग-अलग कैरेक्टर्स प्रेजेंट थे, फिर दोनों को आपस में क्रॉस कराया ताकि दोनों के वो अच्छे कैरेक्टर्स एक ऑफस्प्रिंग में कंबाइन होके आ जाएं, है ना, ताकि हमें वो दोनों कैरेक्टर एक ही ऑफस्प्रिंग में मिल जाए, ठीक है ना भैया। तो ये कोशिश की जाती रही है स्टार्टिंग से ही।
अब बात करते हैं need for higher crop yield. Higher crop yield के लिए नीड क्या है? अरे भैया बहुत ज़्यादा नीड है, क्यों नीड नहीं है? सभी लोग चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा क्रॉप की यील्ड हो, ज़्यादा फसल होगी तो प्रॉफिट भी ज़्यादा होगा, सब लोग यही तो चाहते हैं। और जो डिमांड है क्रॉप की वो कम हो जाएगी, क्योंकि डिमांड को पूरा करने के लिए प्रॉपर अमाउंट में फूड अवेलेबल होगा तो चीज़ें सस्ती रहेंगी, है ना, अवेलेबिलिटी रहेगी। तो जब अवेलेबिलिटी नहीं रहेगी तो चीज़ें महंगी हो जाएंगी। जैसे need for higher crop yield की बात करेंगे तो पहला है हायर यील्ड, यील्ड हाई होती है। दूसरा है इम्प्रूव्ड क्वालिटी, क्वालिटी काफ़ी इम्प्रूव्ड होती है। तीसरा है biotic and abiotic resistance, biotic और एबायोटिक रेजिस्टेंस से आपका क्या कहते हैं कि आ, आ, मिल जाती है, यानी कि जो बायोटिक और एबायोटिक जो आपके क्लाइमेटिक फैक्टर्स होते हैं उनसे रेजिस्टेंस मिल जाती है। Changes in the maturity duration, maturity duration घट जाती है, कम समय पे क्रॉप राइप होने लगती है, इससे समय बचता है। And the photo insensitivity and thermo insensitivity, light और टेम्परेचर के फ्लक्चुएशन से कोई खास चेंजेस नहीं आते हैं या कोई कोई खास फर्क नहीं पड़ता है। नाउ डिजायरेबल एग्रोनॉमिक ट्रेट्स की बात करते हैं कि डिजायरेबल एग्रोनॉमिक ट्रेट्स क्या होते हैं। नाउ वाइडर अडेप्टेबिलिटी, ये वाइडर अडेप्टेबिलिटी क्या होती है? वाइडर अडेप्टेबिलिटी का मतलब होता है कि जो अडेप्टेबिलिटी है वो वाइड हो जाती है, यानी कि अब नए नए एरियाज में, नए नए अलग अलग वेदर्स में भी क्रॉप अपने आप को अडाप्ट कर सकती है और ग्रो करा सकती है। ये सारे फायदे होते हैं क्रॉप के इम्प्रूवमेंट से, ठीक है ना। अब बात करते हैं बच्चों मैकेनिज्म कि what is the mechanism of crop improvement. Crop improvement की मैकेनिज्म क्या होती है, ये बात जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि आखिर किस तरह से हम किसी क्रॉप को इम्प्रूव करा सकते हैं। सभी बच्चे लगातार हमसे जुड़े रहें, कोई भी चाय समोसा खाने नहीं जाएगा, सभी लोग लगातार हमसे जुड़े रहें, ठीक है ना। चलो भाई, तो भैया एक बात याद कर लेना जो आपको ध्यान से समझनी है, है ना, कि जितने भी बच्चे हैं, ठीक है ना, वो सभी बच्चे लगातार जुड़े रहें, देखते रहें, सीखते रहें, इस लिंक को शेयर करते रहें। चाय समोसा खाने जाओगे तो फिर पढ़ के सो जाओगे, ठीक है ना। हाँ, तो अंश वर्मा कह रहे हैं ओके सर, मतलब अंश वर्मा हमको देख रहे हैं, हमको सुन रहे हैं, सीखने की कोशिश कर रहे हैं और चाय समोसा खाने नहीं गए हैं। तो चलो भाई, सभी बच्चे बीच बीच में रिप्लाई करते रहो। तो शुभी सिंह बोल रही हैं ओके सर, मोहम्मद हनीफ बोल रहे हैं ओके सर। ये वो बच्चे हैं जो कॉन्टीन्यूसली कंसिस्टेंटली हमसे जुड़े हुए हैं। आसपास क्या हो रहा है कोई मतलब नहीं है, कौन किसको पीट रहा है, कौन क्या खा रहा है, कौन कहाँ टहल रहा है, कोई मतलब नहीं है। आपको सिर्फ मतलब होना चाहिए अपने मेंटोर से। स्वास्तिक द्विवेदी बोल रहे हैं यस सर, एंड शांतनु भी बोल रहे हैं ओके सर। यानी ये सभी, ये वो सभी बच्चे हैं जो प्रॉपरली क्लासेस अटेंड कर रहे हैं और देख रहे हैं, ठीक है ना भाई। चलो भाई आगे देखते हैं और आगे समझते हैं चीज़ों को। अच्छा अच्छा अच्छा, मयंक भी बोल रहे हैं ओके सर और आकाश भी बोल रहे हैं ओके सर, यानी कि सभी बच्चे बहुत अच्छे हैं, मतलब ठीक है ना, सभी बच्चे क्लास में अटेंटिव हैं और प्रॉपरली देख रहे हैं, ठीक है भाई। चलो भाई ओके।
ओके ओके, तो आरुष, ओके ठीक है आरुष। तो अब बात करते हैं मैकेनिज्म के बारे में बच्चों। तो मैकेनिज्म की बात करते हैं, जेनेटिक मैकेनिज्म की बात करते हैं, जेनेटिक मैनिपुलेशन की बात करते हैं कि एक्चुअली में ऐसा क्या तरीका है जिसके थ्रू हम किसी क्रॉप को मैनिपुलेट कर सकते हैं। So genetic manipulation is the incorporation of new genes for various traits from other genotypes into the crop variety so as to bring about desired changes. It is carried out through hybridization. ये हाइब्रिडाइजेशन के थ्रू होता है। Mutation breeding, polyploidy and DNA recombination technology, है ना। डीएनए रिकॉम्बिनेशन टेक्नोलॉजी की भी बात कर रहे हैं, ब्रीडिंग की भी बात कर रहे हैं, पॉलीप्लॉइडी की भी बात कर रहे हैं। ये अलग अलग मेथड हैं जिनके थ्रू हम डीएनए यानी कि जेनेटिक मैनिपुलेशन कर सकते हैं, डिजायर्ड चेंजेस प्लांट में या क्रॉप में ला सकते हैं। एक एक करके जानेंगे कि ये सारे मेथड्स क्या होते हैं। हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है, म्यूटेशन क्या होता है, ब्रीडिंग कैसे करानी है, ब्रीडिंग के प्रोसेस क्या क्या है, तरीके क्या क्या हैं, पॉलीप्लॉइडी कैसे इंड्यूस करानी है और डीएनए रिकॉम्बिनेशन टेक्नोलॉजी क्या है, ठीक है ना। चलो बच्चों, तो आइए कुछ और इंट्रोडक्शन लेते हैं कि जो प्लांट ब्रीडिंग होती है, प्लांट ब्रीडिंग का मतलब होता है कि प्लांट्स के बीच में, क्रॉप्स के बीच में ब्रीडिंग करा के हम न्यू वैरायटी ऑफ क्रॉप्स को या न्यू स्ट्रेन्स को डेवलप करें by the process of artificial selection. अब आप कहेंगे सर ये आर्टिफिशियल सिलेक्शन क्या होता है? आर्टिफिशियल सिलेक्शन का मतलब होता है कि क्रॉप फील्ड में हमने क्रॉप को ग्रो कराया और आर्टिफिशियल क्रॉप फील्ड में गए और देखा अरे ये वाली क्रॉप बहुत अच्छी है, आई मीन क्रॉप का ये पार्ट बहुत अच्छा है, ये प्लांट बहुत अच्छा है, इस प्लांट की हाइट तो बहुत अच्छी है, इसके फ्रूट का साइज भी बहुत अच्छा है, अच्छा इस प्लांट के जो फ्रूट, जो ग्रेन्स हैं इसका ग्रेन्स का साइज बहुत अच्छा है, चलो इसको रख लेते हैं नेक्स्ट क्रॉप ब्रीडिंग के लिए। तो इस तरह से सिलेक्शन होता है जो उस क्रॉप में ओकेशनली कभी-कभी म्यूटेशन की वजह से या जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन की वजह से, है ना, या सुपीरियर मैचिंग की वजह से कभी कोई अच्छी वैरायटी या सुपीरियर ट्रेट वाली प्लांट ग्रो करता है तो उसको हम लोग ब्रीडिंग के लिए सिलेक्ट करते हैं। इसे बोलते हैं क्या बताइए, आर्टिफिशियल सिलेक्शन, ठीक है ना। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट तरीका होता है, ठीक है ना, क्रॉप इंप्रूवमेंट का। तो भाई देखो भाई मयंक आ चुके हैं, आकर्ष आ चुके हैं, शांतनु जी बोल रहे हैं sir what is the meaning of traits. बच्चों ट्रेट्स का मतलब, शांतनु बेटा ट्रेट्स का मतलब होता है कोई भी प्लांट का फीचर या कैरेक्टर, है ना। जो ट्रेट्स होते हैं वो अच्छे भी हो सकते हैं, बुरे भी हो सकते हैं। जैसे लक्षण जिसको बोलते हैं हिंदी में, तो कहते हैं तुम्हारे लक्षण समझ में नहीं आ रहे हैं, यानी कि तुम शैतान बच्चे हो, ऐसे बोलते हैं ना, डांटते ना बच्चों को। ऐसे यहाँ पर ट्रेट्स की बात हो रही है कि प्लांट में बहुत सारे ट्रेट्स होते हैं जो यूजफुल भी होते हैं और हार्मफुल भी होते हैं। कुछ डिसीज रेजिस्टेंस को बढ़ा देंगे, कुछ डिसीज रेजिस्टेंस को घटा देंगे। तो डिसीज रेजिस्टेंस एक ट्रेट हो गया, प्रोडक्टिविटी एक ट्रेट हो गया, है ना, ये सारी चीजें हो गई। तो ये सारे ट्रेट्स होते हैं, इनके ऊपर वर्क करना पड़ता है आर्टिफिशियल सिलेक्शन में। और फिर मोहम्मद हनीफ बोल रहे हैं डाई हाइब्रिड क्रॉस क्या होता है सर? अरे भैया इतना तेजी से मत चलो, डाई हाइब्रिड क्रॉस आपके सिलेबस में अभी है नहीं नाइन्थ क्लास में, class 10th में आपको डाई हाइब्रिड क्रॉस मिलेगा। उसमें हम बताएंगे कि two pair of contrasting characters के बीच में जब हम क्रॉस कराते हैं तो उसका जो इनहेरिटेंस पैटर्न होता है उसे हम बोलते हैं डाई हाइब्रिड क्रॉस, है ना, जिसमें nine is to three is to three is to one ratio भी आता है एफ टू जनरेशन का, ठीक है ना। चलो भाई आगे देखते हैं। और सुबी सिंह बोल रही हैं ओके सर, ठीक है भैया। आरुष वर्मा बोल रहे हैं ओके सर, और शांतनु को भी समझ में आ गया तो वो भी बोल रहे हैं ओके सर, ठीक है भाई समझ में आ गया, ये बहुत अच्छी बात है। और भी कोई दिक्कत हो तो तुरंत पूछो भाई कमेंट से, क्योंकि तुम सभी बच्चे लगातार जुड़े हुए हो, चाय समोसा खाने नहीं बैठे हो, तुम लोग सिर्फ पढ़ने में ध्यान लगा रहे हो। एक घंटे की क्लास होती है, उसमें बहुत ही कंसंट्रेशन से पढ़ना है, बहुत ध्यान लगा के पढ़ना है, इधर उधर मन को नहीं भटकाना है ना। अब हम बात कर रहे थे आर्टिफिशियल, अ, सिलेक्शन के बारे में कि आर्टिफिशियल सिलेक्शन क्या होता है और कैसे करते हैं, मैंने आपको बताया। Spanning several generations of the organisms concern, है ना। Plant breeding is a science as well as art of improving genetic makeup, यानी जो प्लांट ब्रीडिंग है ये एक साइंस भी है और ये एक आर्ट भी है ताकि जेनेटिक मेकअप ऑफ प्लांट को इम्प्रूव किया जा सके in relation to their economic uses, उनके इकोनॉमिक यूजेस के रिलेशन में। Now various approaches which are used for genetic improvement of crop plants are referred to as plant breeding methods और टेक्निक्स, है ना। तो भैया हम लोग अलग-अलग अप्रोचेस की बात कर रहे हैं, वेरियस अप्रोचेस की बात कर रहे हैं जिसको हम genetic improvement of crop plant में यूज करते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं बताइए? प्लांट ब्रीडिंग मेथड और टेक्निक बोलते हैं। कॉमन सी बात है भैया, कोई अलग से थोड़ी ना याद करना है। मैंने हम बोलते हैं प्लांट ब्रीडिंग मेथड और टेक्निक्स, क्योंकि हम क्या सीखेंगे इसमें, हम क्या अप्रोच लगाएंगे इसमें, प्लांट ब्रीडिंग के तरीके, प्लांट ब्रीडिंग की क्या टेक्निक है। अरे भैया प्लांट ब्रीडिंग करनी कैसे है, पहले मालूम क्या होता था, अभी तो इसके लिए ट्रेनिंग दी जाती है। पहले गांव वगैरह में जो फार्मर्स होते थे, ट्रेडिशनल फार्मर्स जो कि बहुत मेहनत करते हैं, उनके पास ये टेक्निक्स वगैरह नहीं थी, बट एक्सपेरिमेंट मतलब वो एक्सपीरियंस के थ्रू वो बार बार क्रॉप्स को ग्रो कराते थे। तो उन्होंने कॉमन सेंस लगाया, उन्होंने सोचा, मैं बहुत पुराने समय की बात कर रहा हूँ जब सिविलाइजेशन स्टार्ट हुआ था उस समय की बात कर रहा हूँ, क्योंकि ये सिविलाइजेशन जब से हुआ तब से ही ये सारी चीज़ें, जब से एग्रीकल्चर स्टार्ट हुआ है तब से ही क्रॉप इंप्रूवमेंट की कोशिश की जा रही है। वो जानते थे कि भैया इस पूरी क्रॉप फील्ड में ये प्लांट अच्छे हैं, इन प्लांट को ही लेंगे क्योंकि इनका ग्रेन साइज बड़ा है, इनका, आ, जो प्रोडक्टिविटी है वो बहुत अच्छी प्लांट्स की, बाकी प्लांट्स के कंपेयर में उस क्रॉप फील्ड में मान लो सौ प्लांट है तो दो चार प्लांट उनको अच्छे मिल गए, तो उनके सीड्स को वो रख लेते थे ताकि अगले सीजन में उसको ग्रो करेंगे वो, और उनसे उसी वैरायटी के प्लांट्स बनते थे, हाई प्रोडक्टिविटी वाले, हाई ग्रेन साइज वाले। तो इस वजह से धीरे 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 क्रॉप की वैरायटी में इंप्रूवमेंट होता गया, ग्रेन का साइज बढ़ता चला गया और इस तरह से यील्ड भी बढ़ती गई, लेकिन up to a certain limit और एक्सटेंट बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ पाई, ठीक है ना। तो फिर जरूरत किसकी पड़ी? ग्रीन रिवोल्यूशन की जरूरत पड़ी, और फिर ग्रीन रिवोल्यूशन ने धमाल मचा दिया, प्रोडक्टिविटी को मल्टीपल टाइम्स बढ़ा दिया और फूड रिक्वायरमेंट्स को पूरा कर दिया, ठीक है ना। वो हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है भाई।
तो भैया ठीक है, समझ में आ गया। तो सभी बच्चे फटाफट से ओके ओके कर दिया करो, yes sir okay sir hi sir कर दिया करो, ताकि समझ में आए कि हाँ भैया समझ में आ रहा है, ठीक है ना। चलो भाई, एक्चुअली में ये जो improvement in food resources chapter है ये बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, बट बच्चों को बड़ा बोरिंग लगता है। सर वही खेती पाती की बात हो रही है, है ना। जैसे जैसे हम मॉडर्नाइज होते जा रहे हैं, अपनी ट्रेडिशनल चीज़ों से बहुत दूर होते चले जा रहे हैं। ये बेसिक चीज़ें हैं, क्योंकि हो सकता है आगे चल के आप बायोलॉजी ले लें और एग्रीकल्चरल साइंटिस्ट बने, है ना, तो उसके लिए ये बेसिक नॉलेज होना आपके पास बहुत ज़रूरी है। इसलिए जो, जो बोर्ड, जो आपके जो मेंबर्स कमेटी होती, टीम होती है, जो सिलेबस डिसाइड करती है, वो बहुत समझदार होते हैं। वो जानते हैं कि ये बच्चा अगर इस चैप्टर को नहीं पढ़ेगा और अगर आगे चल के कोई बच्चा एग्रीकल्चर साइंटिस्ट बनना चाहेगा तो उसको प्रॉब्लम होगी इस बेसिक कॉन्सेप्ट को समझे बिना। इसलिए उन्होंने सिलेबस में इस चैप्टर को ऐड किया है ताकि आप इस चैप्टर को समझ सकें और अच्छी तरह से आगे एग्रीकल्चर सेक्टर में धमाल मचा सकें, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अलग-अलग चैप्टर इसी पर्पज से ऐड किए गए हैं ताकि किसी भी फील्ड में जाना हो तो उस चैप्टर का बेसिक या उस टॉपिक का बेसिक नॉलेज आपके पास रहे। तो कुछ टॉपिक्स नाइन्थ में पढ़ने हैं और कुछ टॉपिक्स टेंथ में पढ़ने, ठीक है ना जी। चलो भाई अब हम आगे बढ़ते हैं। Genetic improvement of various crop plants has been done by adopting the following three steps. तीन स्टेप लेने भैया हम लोगों को, अलग अलग क्रॉप के या बहुत सारे क्रॉप के जेनेटिक इंप्रूवमेंट के लिए हमें क्या करने हैं, तीन स्टेप लेने हैं। पहला क्या है बताओ भाई, इंट्रोडक्शन। पहला क्या है बताओ भाई, इंट्रोडक्शन। दूसरा क्या है, सिलेक्शन। और तीसरा क्या है, हाइब्रिडाइजेशन। तो आइए इन तीन स्टेप्स के बारे में आज हम बात करेंगे और एक एक करके सारी चीज़ों को हम समझेंगे, ठीक है ना। चलो भाई, तो पहला क्या है, इंट्रोडक्शन, है ना। इंट्रोडक्शन मतलब होता है किसी चीज़ को इंट्रोड्यूस कराना, मतलब एक ऐसी क्रॉप प्लांट को इंट्रोड्यूस कराना जो पहले वहां पे ग्रो नहीं करती थी, उसको नए एनवायरनमेंट में, नए क्लाइमेट में वहां पे ग्रो कराना, ताकि वो अपने आप को एक्लेमेटाइज कर सके, अपने आप को वहां पे वो अडाप्ट कर सके। कुछ समय वहां रहेगी तो कहेगी हाँ अब सर जी अच्छा लग रहा है यहाँ पे, अब हम यहाँ पे ग्रो कर सकते हैं, ठीक है ना। तो चलो भाई देखते हैं। तो सभी बच्चे फिर से तैयार हैं? ओके सर, ठीक है, समझ में आ रहा है ना, ओके ठीक है ना। तो भैया हनीफ ने पूछा है सर ग्रेगर जॉन मेंडल कौन है? भैया Gregor John Mendel is the father of genetics, genetics के फादर हैं, जिनके बारे में class 10th में ही पढ़ाएंगे। जैसे एक बच्चे ने पूछा था सर डाई हाइब्रिड क्रॉस, तो डाई हाइब्रिड क्रॉस भी class 10th का ही टॉपिक है, जेनेटिक्स का ही पार्ट है। वो सर ग्रेगर जॉन मेंडल ने ही एक्सपेरिमेंट्स किए थे, मोनो हाइब्रिड क्रॉस और डाई हाइब्रिड क्रॉस। फिलहाल आप class 9th की क्लास में हैं तो class 9th से संबंधित क्वेश्चन पूछिए, class 10th में जल्दी से पहुंच जाएंगे बिल्कुल, तो बहुत अच्छी बात रहेगी, तो हम उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे, है ना। चलो भाई ठीक है। सो हम बात कर रहे थे, हाँ तो आगे बढ़ते हैं, इंट्रोडक्शन की बात कर रहे थे। The process of introducing new plants from their growing place to a new region with a different climate is termed as plant introduction. इसे हम क्या बोलते हैं? प्लांट इंट्रोडक्शन बोलते हैं। And the adjustments of such plant to other new region is called acclimatization. इसे क्या बोलते हैं? एक्लिमेटाइजेशन बोलते हैं। That is called acclimatization. Clear? Now दूसरा है हमारा सिलेक्शन। दूसरा क्या है बताओ भाई? सिलेक्शन। अब हमने क्या किया, जब हमने किसी क्रॉप प्लांट को, किसी क्रॉप की वैरायटी को वहाँ पर उस एरिया में इंट्रोड्यूस कराया, वहाँ पे उसका क्लेमेटाइज कराया कि उसमें एबिलिटी आ सके वहाँ पे ग्रो करने की, वो अडाप्ट कर सके उस एरिया को, उसके बाद हमें क्या करना है, सिलेक्शन करना है डिजायर्ड प्लांट्स का। उन प्लांट्स को सिलेक्शन करना है जो हमारे लिए उचित हों, जिनमें डिजायरेबल कैरेक्टर्स पाए जाएं। ऐसा नहीं कि अक्कड़ बक्कड़ बम्बे वो अस्सी नब्बे पूरे सौ, और आगे तो आप लोग जानते ही हो, है ना। तो ऐसा नहीं कि किसी पे भी, है ना, करके, है ना, स्टोन पेपर सीजर करके किसी को भी सिलेक्ट कर लिया, ऐसा नहीं करना है। जो सिलेक्टेड प्लांट्स होंगे वो हमारे वो होंगे जिनमें हमारे डिजायर्ड ट्रेट्स पाए जाएंगे। सर डिजायर्ड ट्रेट्स क्या होते हैं? अरे वो ट्रेट्स जो हम चाहते हैं। अरे हम क्या चाहते हैं? अरे हम तो यही चाहते हैं ना कि अच्छी क्रॉप आ जाए, अच्छा प्रोडक्शन बढ़ जाए, उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी हो, उसका जो प्रोडक्शन हो, यील्ड हो, वो बहुत अच्छी हो। तो हाई यील्ड, डिसीज रेजिस्टेंस और अच्छी क्वालिटी, ये हमारे डिजायर्ड ट्रेट्स होते हैं। जिसमें वो ट्रेट्स पाए जाएंगे उनको कहेंगे आ जाओ भैया, अगली जनरेशन के लिए तुम तैयार हो जाओ, सो करेंगे तुमको, बोएंगे जमीन पे, बाकी क्रॉप को काट पीट के खा पी जाएंगे या बेच देंगे मार्केट में जाके, है ना, ये चीज़ होती है। चलो भाई आगे देखते हैं भाई, ठीक, ओके। तो हमने बोला सिलेक्शन, तो सिलेक्शन जल्दी कमेंट करके बताओ समझ में आया? अभी पढ़ाना बाकी है, जल्दी बताओ क्योंकि पढ़ाएंगे फिर समझा देंगे दोबारा। तो अभी बताओ जो ओरली मैंने बताया सिलेक्शन का तरीका वो समझ में आया? फटाफट से कमेंट करो जल्दी, सभी बच्चे, सारे बच्चे कमेंट करिए जल्दी जल्दी। देखते हैं भाई किसको किसको समझ में आया और किसको किसको समझ में नहीं आया। मैं वेट कर रहा हूँ, ठीक है ना। चलो भाई तब तक इसको रीड करा देते हैं। Selection, the process involves selection of the most desirable offsprings of a variety और plant for controlled propagation. Controlled propagation के लिए हम सिलेक्शन करते हैं मोस्ट डिजायरेबल ऑफस्प्रिंग्स या क्रॉप की वैरायटी का। Selection favours the survival and the further propagation. Selection favour करता है कि वो प्लांट सर्वाइव करेगा और फर्दर प्रोपोगेट करेगा, रिप्रोड्यूस करेगा of some plants having more desirable characters related to the yield and quality than others, जो कि यील्ड और क्वालिटी से जुड़े हुए हैं, रिलेटेड हैं, ठीक है ना, ये बात हो गई। अब हम बात करते हैं हाइब्रिडाइजेशन की। किसकी बात करते हैं बताइए? हाइब्रिडाइजेशन की, ठीक है ना, ठीक है। आ गया भाई सबका आंसर, सबको समझ में आ गया? Okay sir, okay sir, okay sir, yes sir, yes sir, yes sir, okay भैया, ठीक। हम तीसरी बात करते हैं हाइब्रिडाइजेशन की। हाइब्रिडाइजेशन हमने क्या किया, दो अलग अलग वैरायटी के क्रॉप को सिलेक्ट किया। एक हमने एक क्रॉप ली जिसमें हाई यील्ड था और एक में डिसीज रेजिस्टेंस। एग्जांपल के लिए एक क्रॉप में हाई यील्डिंग का ट्रेट था और एक क्रॉप में डिसीज रेजिस्टेंस का ट्रेट था, और दोनों सेम वैरायटी की थी मान लो। हमने क्या किया, दोनों को क्रॉस करा दिया ताकि जो अगली जनरेशन आए उसमें शायद एक क्रॉप का हाई यील्डिंग वाला ट्रेट आ जाए और दूसरी क्रॉप का डिसीज रेजिस्टेंस वाला ट्रेट आ जाए। यानी कि जो दो ट्रेट अलग अलग क्रॉप्स में थे उनको हमने कंबाइन करके एक क्रॉप में लाने की, यानी एक ही प्लांट में लाने की कोशिश की।
So the crossing between genetically dissimilar plants to produce a kind of new plant that is hybrid plant is called hybridization. इसे क्या बोलते हैं? हाइब्रिडाइजेशन बोलते हैं। And the crossing may be between two different varieties, और जो क्रॉसिंग होती है वो दो अलग-अलग वैरायटीज के बीच में होती है। That is the inter varietal cross breeding. इसे क्या बोलते हैं? इंटर वैराइटल क्रॉस ब्रीडिंग बोलते हैं, between two different species of the same genus. और ये किसके बीच में होता है? ये दो अलग-अलग स्पीसीज के बीच में होता है जो कि सेम जीनस से बिलोंग करती हैं। इंटर स्पेसिफिक क्रॉस ब्रीडिंग, ये इंटर स्पेसिफिक क्रॉस ब्रीडिंग क्या होती है? And between different generals, that is the inter generic cross breeding. अलग अलग जेनरा के बीच में क्रॉस कराते हैं। वो जानते हैं ना, फैमिली और जीनस होता है। अभी क्लासिफिकेशन वाला चैप्टर आएंगे उसमें पढ़ाएंगे। तो फैमिली और जीनस क्लासिफिकेशन के ये आपके टेक्सोनॉमिक ग्रुप्स होते हैं, टेक्सोनॉमिक कैटेगरीज होती हैं। तो अलग अलग जेनरिक ग्रुप वाले प्लांट्स के बीच में हम क्रॉस कराते हैं ताकि नई वैरायटी इंप्रूव होकर बन जाए। ठीक है भाई, तो सभी बच्चों को समझ में आ रहा है? सभी बच्चे कह रहे हैं हाँ सर समझ में आ गया। और मोहम्मद हनीफ बोल रहे हैं सर ऑफ स्प्रिंग्स क्या होता है? अरे भैया ऑफ स्प्रिंग्स का मतलब होता है प्रोजनी। प्रोजनी का मतलब होता है संतान, बच्चे। जो अगली जनरेशन आएगी प्लांट्स की, क्रॉप की, उसे हम बोलते हैं ऑफ स्प्रिंग्स। क्या बोलते हैं? ऑफ स्प्रिंग्स, या हिंदी में बोलते हैं संतान। ठीक है ना बेटा? चलो आगे बढ़ते हैं। तो चलो भाई ठीक है, आगे बढ़ते हैं। और अब हम आगे देखते हैं, आगे डिस्कस करते हैं म्यूटेशन ब्रीडिंग के बारे में। बच्चों ये म्यूटेशन ब्रीडिंग क्या होती है, आइए इसको समझने की हम कोशिश करते हैं। बहुत सारे बच्चे हमसे जुड़े हुए हैं, इसी तरह से जुड़े रहिए और देखते रहिए, सीखते रहिए, आगे बढ़ते रहिए भैया। ठीक है ना? ठीक बच्चों, अब हम बात करेंगे म्यूटेशन ब्रीडिंग की। ये म्यूटेशन ब्रीडिंग एक्चुअली में है क्या, आइए जानते हैं इसके बारे में। म्यूटेशन एक ऐसा फिनोमिना होता है जो कि सडन चेंजेस लाता है। सडन चेंजेस जैसे हम बोलते हैं म्यूटेशन। तो म्यूटेशन ब्रीडिंग, तो mutations are sudden inheritable variations. ये सडन इनहेरिटेबल वेरिएशंस होते हैं। They are produced at random through the gamma irradiations. ये गामा इरेडिएशन से प्रोड्यूस होते हैं। And a number of other physical and chemical called mutagens. Physical और केमिकल एजेंट्स होते हैं। क्या होते हैं? फिजिकल और केमिकल एजेंट्स होते हैं बच्चों, हम इन्हें बोलते हैं म्यूटाजेंस। क्या बोलते हैं? म्यूटाजेंस। तो म्यूटेशंस सडन इनहेरिटेबल वेरिएशंस होते हैं। They are produced at the random through the gamma radiations and a number of other physical and chemical agents called mutagens. Now, next topic is polyploidy. Polyploidy. It is increasing the chromosome number. ये क्रोमोसोम नंबर को इंक्रीज करता है।
Polyploids are generally more robust with the higher yield, है ना, देख पोटैटो। तो पॉलीप्लॉइड जो होता है वो क्रोमोसोम नंबर को बढ़ाता है, जिससे यील्ड भी इंप्रूव होती है, ऐसा पाया गया। तो पॉलीप्लॉइडी से यील्ड भी इंक्रीज होती है। और, अ, बेटा ये अंश आरुष वर्मा पूछ रहे हैं, सर गामा रेडिएशन क्या होता है? वो बेटा अल्फा बीटा गामा पार्टिकल होते हैं ना, जब वो मूव करते हैं तो जो रेडिएशन जो निकलता है, जो वेव्स निकलती हैं, उन, उनके वेव्स के थ्रू जो रेडिएशन प्रोड्यूस होती है उसे बोलते हैं गामा रेडिएशन। क्लियर? चलो भाई, तो पॉलीप्लॉइडी हो गया और म्यूटेशन ब्रीडिंग हो गई। अगला है हमारा क्रॉप इंप्रूवमेंट का जो तरीका है, जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन या डीएनए रिकॉम्बिनेंट टेक्नोलॉजी। ये एक बायोटेक्नोलॉजी का पार्ट होता है। इसमें हम टेक्नोलॉजीज का यूज़ करते हैं, डीएनए को रिकम्बाइन करते हैं दो अलग-अलग और डिजायर्ड प्लांट्स के डीएनए को। So this technology refers transfer of genes from one organism to other. इस एक ऑर्गेनिज्म से दूसरे ऑर्गेनिज्म में जीन्स का ट्रांसफर। अरे ये कैसे होगा? डिजायर्ड ऑर्गेनिज्म से जीन को निकाला, वो भी डिजायर्ड जीन को, वो जीन जो अच्छा था उसको निकाल के ट्रांसफर कर दिया किसी दूसरे में, तो इसे क्या बोलते हैं बताओ भाई? इसे हम बोलते हैं gene transfer, so as to modify the latter, and they are called genetically modified organism, GMOs और ट्रांसजीनिक ऑर्गेनिज्म। इन्हें हम क्या बोलते हैं बताइए? हम इन्हें बोलते हैं transgenic organisms. Such transgenic food plants are called genetically modified food और जीएमओ। ऐसे फूड या ऐसी क्रॉप जिसको हम जीन्स का अदल बदला करके, हेर फेर करके, अल्टा पल्टी करके प्रिपेयर करते हैं, उन्हें बोलते हैं जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप और जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड। और ऐसे ऑर्गेनिजम्स को बोलेंगे ट्रांसजीनिक ऑर्गेनिजम्स और जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स। तो कभी कोई पूछे कि जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म क्या होता है, तो आप बताओगे कि भैया जिसमें जीन्स का हेर फेर किया गया हो, जीन्स का चेंज किया गया हो, डिजायर्ड जीन डाले गए हो। एक बच्चा हमसे कोई क्वेश्चन पूछा नहीं, कौन है बच्चा? जैद पूछ रहे हैं, sir what is the full form of DNA? बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, आइए इसका आंसर आपको बताते हैं। आप सभी बच्चों को इसका आंसर मालूम होना चाहिए और आज के ही आज अभी कभी याद कर लो, class 10th में दोबारा मत पूछना, नहीं बहुत मार पड़ेगी भैया, बहुत आसान क्वेश्चन है ये। तो चलो भैया डीएनए आप सभी बच्चे अभी याद कर लो, बता रहा हूं, डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड क्या होता है? डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड, एसिड ये याद कर लेना। तो DNA, deoxyribo nucleic acid is the full form of DNA. और आरएनए का फॉर्म क्या होता है? आरएनए का फुल फॉर्म होता है राइबो न्यूक्लिक एसिड। क्या होता है? राइबो, डीऑक्सी हटा दो, डीऑक्सी हटा दो, सिर्फ राइबो न्यूक्लिक एसिड, ठीक है ना। तो भैया लिखा बीटी कॉटन, क्या लिखा है? बीटी।
बीटी कॉटन, बेटी नहीं लिखा है, बीटी लिखा है भैया, ध्यान से पढ़ो इधर, ठीक है ना। तो BT cotton is a genetically modified crop which carries bacterial genes that protect plants with insects, है ना, जो कि इसमें जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप होती है जिसमें वो बैक्टीरियल जीन्स होते हैं जो कि प्लांट को प्रोटेक्ट करते हैं इंसेक्ट्स से। अब बच्चों बात करेंगे क्रॉप प्रोटेक्शन मैनेजमेंट की, कि क्रॉप का प्रोटेक्शन कैसे होता है, क्रॉप का प्रोटेक्शन कैसे होता है बच्चों। A pest is any destructive organism. A pest is any destructive organisms which causes great economic loss, जो कि बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक लॉस कॉज करता है by destroying crop, by destroying crop, plant और प्रोडक्ट्स ऑब्टेन्ड फ्रॉम देम। भैया कोई भी पेस्ट है, ये एक तरह का डिस्ट्रक्टिव ऑर्गेनिजम्स है जो कि ग्रेट इकोनॉमिक लॉस कॉज करता है क्रॉप को डिस्ट्रॉय करके या प्लांट को या उसके प्रोडक्ट को डिस्ट्रॉय करके। Pest of crop plant include weeds, insects, mites, nematodes, rodents, fungi, bacteria and viruses. ये जो पेस्ट हैं क्रॉप प्लांट के, इनमें वीड्स आते हैं, इंसेक्ट्स आते हैं, माइट्स आते हैं, वायरस, बैक्टीरिया, फंजाई, रोडेंट्स और निमेटोड्स भी आते हैं, राउंड वॉर्म्स आते हैं, ये याद कर लेना पड़ेगा। And one of the most common and effective method is used of pesticide और बायोसाइड। पेस्टिसाइड का यूज करो और पेस्टिसाइड निजात पा जाओ, क्योंकि पेस्टिसाइड का मतलब क्या है, जो पेस्ट को किल कर दे। हम्म, चलो भाई, देखो भाई बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं आज तो। तो मंजुल मिश्रा भी जुड़ चुके हैं, deoxyribonucleic acid, very good. Anush Verma बोल रहे हैं राइबो, रोबी न्यूक्लिक एसिड नहीं है भैया, राइबो न्यूक्लिक एसिड है। आरुष बोल रहे हैं रोबी न्यूक्लिक एसिड, राइबो न्यूक्लिक एसिड, आपका मतलब सही है, आपको मालूम है, वो टाइपिंग मिस्टेक हो जाती है, मैं जानता हूँ, आपने सही बताया Aarush, ribo nucleic acid. And Suhi, Suvi Singh ने बोला है डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड, बिल्कुल सही बोला, डीएनए फुल फॉर्म। और ठीक है, हाँ, आरुष ने सही कर लिया, sorry ribo nucleic acid in full form, very good, okay, ठीक है, ठीक है भाई, कोई बात नहीं, सही है, थोड़ा और हंसी आ गई इसको पढ़ने के बाद। आगे बढ़ते हैं। सो मोस्ट ऑफ द जो मोस्ट कॉमन तरीका होता है वो पेस्टिसाइड को यूज़ करना होता है, बायोसाइड को यूज़ करना होता है, which include the insecticide for killing the insects, weedicide for killing the weeds and fungicide for killing the fungi. And thus chemical और poison used to kill pest, example हो जाएगा weeds, insect, mites, rodents and fungi are called pesticide. इसे क्या बोलते हैं हम, पेस्टिसाइड बोलते हैं।
Now we adopt the preventive measures rather allowing the crop to be infested by the pest and then control them by pesticide. हम उसको क्या करते हैं, पेस्टिसाइड से कंट्रोल करते हैं। Some of the preventive measures of the pest are given here. कुछ प्रिवेंटिव मेजर हैं यहाँ पे जो दिए हुए हैं। आइए पेस्ट से कैसे बचाव करना, प्रिवेंटिव मेजर है कि भैया हम पेस्ट से कैसे बच सकते हैं। पहला, यूज ऑफ रेजिस्टेंट वैरायटी। हम क्रॉप की रेजिस्टेंट वैरायटी, अरे हम डिसीज रेजिस्टेंस के पीछे तो पड़े हैं कि किसी तरह से हमारी डिसीज, हमारी क्रॉप प्लांट में डिसीज रेजिस्टेंस आ जाए और वो क्रॉप प्लांट डिसीजेस से बच जाए, ठीक है ना, ठीक है, ओके भैया, ओके, ठीक है, चलो भाई आगे देखो। So use of resistant variety of crop plant. Next क्या है, selection of optimum time, optimum time का सिलेक्शन करना ऑफ सोइंग द क्रॉप, ताकि क्रॉप को सो किया जा सके। नेक्स्ट क्या है, crop rotation and multiple cropping, crop का रोटेशन और मल्टीपल क्रॉपिंग की बात हो रही है। नेक्स्ट क्या है, clean cultivation. Clean cultivation means जो कल्टीवेशन किया जा रहा है बहुत ज़्यादा साफ सुथरा हो। नेक्स्ट है समर प्लोइंग, गर्मियों में ही, समर में ही प्लोइंग कर दी जाए। तो ये कुछ चीज़ें होती हैं जो बचाती हैं, बताइए, इंसेक्ट और पेस्ट से, ठीक है ना, ये सारी चीज़ें होती हैं, इनको याद करना पड़ेगा आपको। अब आते हैं पहला वीड कंट्रोल में, किसमें आते हैं, वीड कंट्रोल। भैया वीड जो होता है ये पहले बात तो होता क्या, पहले तो ये जानो, फिर उसको कंट्रोल कैसे करेंगे फिर ये जानो, ठीक है ना, ठीक है। चलो भाई, तो आप भाई जानते हैं वीड कंट्रोल क्या होता है। बच्चों, वीड एक तरह का अनवांटेड प्लांट होता है। वीड क्या है, एक तरह का अनवांटेड प्लांट होता है। जो वीड होता है ये ऑटोमेटिकली उस क्रॉप में ग्रो कर जाता है, है ना। So weeds are the unwanted plants in the cultivated field. In other words, plants other than the crop, कि जो क्रॉप हमने सो की थी उसके अलावा जो क्रॉप निकल आएगी, दूसरे प्लांट निकल आएँगे, उन्हें हम बोल देंगे वीड। क्या बोल देंगे, वीड बोल देंगे। So weeds tend to compete with the crops for the food, है ना। और ये जो एक्चुअली में क्या होता है, ये कम्पीट करता है, कंप्लीट नहीं है, कम्पीट है, कम्पीट, है ना। अरे भैया जब क्रॉप ग्रो कराई है तो वहां पे वीड क्या कर रही है, वीड तो हमारी क्रॉप से लड़ाई करेगी। वीड कहेगी भैया ऐसा है देखो, क्रॉप महारानी तुम खाना पीना खाओ, न्यूट्रिशन लो, लेकिन हम भी प्लांट हैं, हम भी ग्रो कर रहे हैं। क्या हुआ कि हमको किसान ने सो नहीं किया था, बोया नहीं था, फिर भी हम ग्रो कराए ऑटोमेटिकली। तो हम ग्रो कर रहे हैं तो सॉइल से नरिशमेंट तो लेंगे ही लेंगे। जब वीड नरिशमेंट लेने लगेगा तो प्लांट कहेगा भैया तुम ले लोगे तो हमें क्या मिलेगा, शादी में बुलाया हमको गया था, खाना खाने तुम भी आ गए, तुम सारा खाना खा जाओगे तो हम क्या खाएंगे, है ना। बिल्कुल वैसे ही यहाँ पे ये बात है कि जो क्रॉप है उसको ग्रो करा रहे हैं, उसके लिए न्यूट्रिएंट्स ऐड कर रहे हैं, फर्टिलाइजर ऐड कर रहे हैं, लेकिन वो वीड वहाँ अनवांटेड प्लांट्स ग्रो कर जाएंगे और वो कम्पीट करेंगे प्लांट से वाटर एंड न्यूट्रिएंट्स के लिए, स्पेस और लाइट के लिए भी वो क्या करेंगे, कंपीट करेंगे, ठीक है ना। ठीक है भाई, चलो ठीक है। So therefore removal of wheat plants from the cultivated field in early stage of the crop is essential to harvest high input return in terms of high yield, है ना। तो क्या होता बताओ भाई, ये बात ज़रूरी है, ये बहुत ज़रूरी है कि भैया हम वीट प्लांट्स का रिमूवल कर सकें कल्टीवेटेड फील्ड से अर्ली स्टेज में क्रॉप प्लांट का, ताकि हाई इनपुट रिटर्न हमें हाई यील्ड का मिल सके। नाउ फॉर एग्जांपल बार्ले और mustard plant act as weed in a wheat field and compete with the crop nutrition. बहुत इंपॉर्टेंट है, जो बार्ले और मस्टर्ड है ये एक तरह से वीड का काम करते हैं। जब वीट फील्ड या वीट ग्रो कराई जाती है और वीट की क्रॉप से ये कम्पीट करते हैं नरिशमेंट के लिए, न्यूट्रिशन के लिए, उसके हिस्से का न्यूट्रिशन ये खा जाते हैं या ले लेते हैं, ठीक है ना। Now methods of weed control, weed control के हम मेथड्स की बात कर रहे हैं। So weed can be controlled by the following method. तो कुछ मेथड दिए हुए हैं जिससे हम वीड को कंट्रोल कर सकते हैं। तो ठीक है भैया, आरुष शर्मा कह रहे हैं सर जी खाना वो शादी वाली बात में बहुत हंसी आ रही है, है ना। मालूम चला बारातियों को बुलाया गया, है ना, क्रॉप को कोई ग्रो कराया, और जो दोस्त एक्स्ट्रा जो आ जाते हैं कभी कभी, ये जो मोहल्ले के लोग आ जाते हैं बिना बुलाए कभी कभी, वो पूरा खाना चट कर गए, पूरा खाना खा गए और बारातियों के लिए खाना कम पड़ गया। तो ये तो वही बात होगी ना कि वीट बिन बुलाए मेहमान है, वो पूरा न्यूट्रिशन ले गया, और जो बेचारे क्रॉप जिसको सो कराया था वो बेचारे ऐसे पड़ी है, कह रहे सर जी हमसे नहीं हो पाएगा, अब तो हम ग्रो ही नहीं कर पाएंगे क्योंकि न्यूट्रिशन की कमी हो गई। इसीलिए वीट को हटाना बहुत ज़रूरी होता है। तो वीट कंप्लीट करती है लाइट के लिए, स्पेस के लिए, वाटर के लिए और न्यूट्रिएंट्स के लिए, ठीक है ना बेटा। किससे करती है? क्रॉप प्लांट से, ठीक है भाई। तो चलो भाई, okay sir, okay sir, okay sir, सबको समझ में आ गया, सबको मजा आ गई। अब वापस आ जाओ अपने टाइम, अपने आ, क्लास में। अब हम बात करते हैं मैकेनिकल मेथड की। किसकी बात करते हैं? मैकेनिकल मेथड। तो भैया मैकेनिकल मेथड क्या होता है? These include the following method. Weed को हटाने का मैकेनिकल मेथड है पहला मेथड, जैसे अपरूटिंग है, वीडिंग है विद द ट्रॉवल और खुरपी, खुरपी लेके पहुंच जाओ, सफाई अभियान, स्वच्छ भारत अभियान दिखा, अरे वीड तुम यहाँ क्या कर रहे हो, चलो हटो यहाँ से, है ना, ये चीज करनी है। जैसे बार्ले मस्टर्ड दिखाई दें वीट क्रॉप के फील्ड में, चलो बार्ले मस्टर्ड हटो यहाँ से, क्या कर रहे हो भाई तुम यहाँ पे, है ना। तो अपरूटिंग कर दिया, उखाड़ दिया, या वीडिंग कर दी खुरपी की हेल्प से, है ना। The process of the removing the weed from the crop field is called the weeding. Weeding क्या होता है बताओ भाई? क्रॉप फील्ड से वीड्स का जो रिमूवल है उसे हम क्या बोलते हैं? वीडिंग बोलते हैं।
नाउ कल्चरल मेथड्स की बात करते हैं, इसकी बात करते हैं, कल्चरल मेथड्स की बात करते हैं भैया। ये कल्चरल मेथड्स क्या हैं? They include the following methods. इसमें बहुत सारे मेथड्स इंक्लूड हैं, जैसे कि proper bed preparation. Proper bed preparation करना होता है, कैसे किस तरह से वहाँ पे जो आपका सॉइल बेड है उसकी बात हो रही है, यहाँ पे सोने वाले बेड की बात नहीं हो। सजी सजी क्रॉप में तो खटिया डाल के सजी सो जाएंगे, बहुत अच्छी हवा चलती सर जी। अरे भैया यहाँ पे वो बेड की बात नहीं हो रही है, ये क्रॉप में सॉइल बेड की बात हो रही है, है ना। Timely sowing of the crop, intercropping and crop rotation, intercropping और क्रॉप रोटेशन की बात हो रही है, ये करना बहुत ज़रूरी है भैया। तीसरा तरीका क्या है? केमिकल मेथड का यूज़ करो, वीडीसाइड का यूज़ करो, हर्बिसाइड का यूज़ करो। उस वीड के लिए एक ऐसा केमिकल यूज़ करो जो उस वीड को ख़त्म कर दे। बहुत सारी क्रॉप को डिस्ट्रॉय करने के लिए केमिकल आते हैं, जैसे the chemical weeds killers like herbicides और the weedicides are the sprayed on the weed to destroy और kill them, and this is called the chemical control of weed. इसे क्या बोलते हैं? केमिकल कंट्रोल ऑफ वीड बोलते हैं। Some common examples of weedicides are the following. कुछ ये फॉलोइंग एग्जांपल दिए हुए हैं यहाँ पे वीडीसाइड के, जैसे कि two four D, two four dichlorophenoxy acetic acid and atrazine. ये कुछ एग्जांपल्स है बच्चों वीडीसाइड के, याद कर लीजिएगा, ठीक है ना भाई। चलो भाई ठीक है सर, हाँ very good. Two four D is remove, use to remove weed, याद कर लेना भैया। अब आते हैं बायोलॉजिकल कंट्रोल पे। बायोलॉजिकली कैसे कंट्रोल करेंगे? बायोलॉजिकल कंट्रोल का मतलब होता है किसी लिविंग एजेंट का यूज़ करना, यानी कि biological control of the weed involve the deliberate use of insect और some other organisms which consume and specifically destroy the weed plant. हमने किसी ऐसे कीड़े मकोड़े का यूज़ कर लिया, ऐसे किसी इंसेक्ट पेस्ट का यूज़ कर लिया जो उस वीड पे ही अटैक करता था, उसको वहाँ पे रिलीज कर दिया। हाँ, हमारी क्रॉप पे अटैक ना करे, ऐसा ना हो कि वीड के साथ में हम तो जाएंगे सनम तुमको भी ले डू-, ले डूबेंगे, यानी कि ऐसा कुछ नहीं यूज़ करना है कि वीड के साथ साथ हमारी क्रॉप डिस्ट्रॉय हो। लेकिन ऐसा अगर कोई इंसेक्ट या पेस्ट हो जो वीड को स्पेसिफिकली वीड को ही डिस्ट्रॉय करता हो, तो पढ़ो ना, स्पेसिफिकली लिखा हुआ है ना, तो स्पेसिफिकली जो वीड को डिस्ट्रॉय करे, हमारे क्रॉप प्लांट को डिस्टर्ब ना करे, तो ये बायोलॉजिकल कंट्रोल होता है। दूसरा है इंसेक्ट पेस्ट कंट्रोल। दूसरा क्या है बताओ भाई? इंसेक्ट और पेस्ट कंट्रोल। इंसेक्ट और पेस्ट को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं? पहला, च्यूइंग इंसेक्ट की बात हो रही है। Chewing insect tear off bites of leaves. जो च्यूइंग इंसेक्ट्स है ये लीव्स की बाइट को कट करेगा। Delicate branches chew them and then swallow them like locust and grasshopper. ये इंसेक्ट पेस्ट कंट्रोल की बात हो रही है, तो भैया पहले टाइप ऑफ इंसेक्ट की बात करें। च्यूइंग इंसेक्ट में वो जो च्यू करना जानते हैं, जैसे ग्रासहॉपर है, लोकस्ट है, ये सब आते हैं और ब्रांचेस को कतर कतर के खा जाते हैं पूरे और प्लांट को ख़राब कर देते हैं, ठीक है ना, ओके।
दूसरा क्या है भैया? सकिंग इंसेक्ट। सकिंग इंसेक्ट क्या करता है? ये सेल सैप को सक करते हैं, प्लांट के अंदर का जो रस या जूस है उसको पीते हैं। The sucking insect suck the cell sap from the various part of the plant such as the aphids, example हो जाएगा aphids, leaf hopper that is the Pyrilla and the plant bugs, ये बहुत ही फेमस है। किसके बताइए एग्जांपल? सकिंग इंसेक्ट्स के। नेक्स्ट है इंटरनल फीडर्स। ये इंटरनल फीडर्स क्या होते हैं? The internal feeders live inside the plant parts. जो इंटरनल फीडर्स हैं ये प्लांट के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स के अंदर रहते हैं। दे आर कॉल्ड बोरर्स। इन्हें हम क्या बोलते हैं? बोरर्स बोलते हैं। When they live in twigs और roots as a sugar cane borers, है ना, तो इन्हें हम क्या बोलते हैं? बोरर्स बोलते हैं। जब ये कहाँ रहते हैं बताओ? ट्विग्स और roots of sugar cane borers, जैसे आपके एग्जांपल हो गया वहाँ रहेंगे। स्टेम एंड लीफ कटिंग की बात कर रहे हैं। Stem and leaf cutting and boring type of insects are controlled by dusting और स्प्रेइंग द कॉन्टैक्ट इंसेक्टिसाइड्स, जैसे malathion, lindane and the Thiodan. तो थायोडाइन जो होता है लिंडेन होता है, और मेलाथियन जो होता है या बेंजीन हेक्साक्लोराइड है, है ना, तो ये आपके क्या होता है, लीफ या stem cutting boring type insects पे क्या करते हैं, कंट्रोल करते हैं, ठीक है, उनको किल करने का काम करते हैं। चलो भाई अब आते हैं डिसीजेस, इसकी बात करते हैं डिसीजेस। क्रॉप प्लांट्स की क्या क्या डिसीजेस होती हैं हम इसकी बात करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है भाई, क्रॉप प्लांट में क्या क्या डिसीज होती हैं, एक बार जरा फटाक से रीड कर लो। देखो भाई क्या क्या डिसीज हैं, सभी बच्चे ध्यान से देखिए कि क्रॉप प्लांट में क्या क्या डिसीज होती हैं, है ना। चलो भाई आइए डिस्कस करते हैं पहले डिसीज के बारे में। So depending upon their mode of occurrence, है ना, mode of occurrence crop disease are of following four main type. कितने टाइप की होती है बताओ? चार मेन टाइप की होती है। पहला क्या है? Seed borne disease. Seed borne disease क्या होती है? ये डिसीज जो होती हैं सीड्स के थ्रू फैलती हैं। किसके थ्रू फैलती हैं? सीड्स के थ्रू फैलती हैं। आइए देखिए भैया एग्जाम्पल लिखा है एरगट ऑफ बाजरा और द पर्ल मिलेट। ये एग्जाम्पल किसके होते हैं बताओ भाई? सीड बॉर्न डिसीज के एग्जाम्पल होते हैं। तो ये डिसीजेज जो होती हैं ये सीड्स के थ्रू फैलती हैं। एरगट ऑफ बाजरा एग्जाम्पल है, या पर्ल ऑफ मिलेट एग्जाम्पल है, leaf spot of rice example है, लीफ स्पॉट ऑफ राइस, है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है। नेक्स्ट है soil borne disease. Soil borne disease क्या होती है? These diseases spread through the soil and mostly affect roots, है ना, ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। जो सॉइल बॉर्न डिसीज होती है ये सॉइल के थ्रू फैलती है और ये मोस्टली रूट्स को अफेक्ट करती है and stems of the crop plant, crop plant के स्टेम्स को अफेक्ट करती है। एग्जाम्पल हो जाएगा tikka disease of groundnut, ग्राउंड नट की टिक्का डिसीज की बात हो रही है, tikka disease of ground nut, ठीक है ना। Now next point, air borne disease की बात करते हैं। ये एयर बॉर्न डिसीज क्या होती है? These crop diseases are transmitted by the air. ये जो आपकी क्रॉप डिसीज होती हैं ये एयर के थ्रू ट्रांसमिटेड होती हैं। एग्जाम्पल हो जाएगा रस्ट ऑफ वीट। क्या हो जाएगा बताइए example? Rust of wheat, wheat rust, ठीक है। So these crop diseases are transmitted by the air, ये बात याद कर लेना भैया। अगला क्या है? वाटर बॉर्न डिसीजेस, ये तो याद करने वाली चीज़ें हैं, बहुत सारी चीज़ें याद करनी पड़ेंगी अब तो आपको। वाटर बॉर्न डिसीज की बात करते हैं। Pathogens of these crop diseases are transmitted by the water, नाम में ही सब कुछ छुपा हुआ है, वाटर के थ्रू ये डिसीज फैलेंगी। एग्जाम्पल क्या है बताइए? Bacterial blight of rice, rice का जो बैक्टीरियल ब्लाइट डिसीज होती है वो इस वाटर के थ्रू फैलती है। भैया ये डिसीजेज याद कर लेना। वीट रस्ट बहुत एग्जाम्पल है, एयर के थ्रू फैलता है। टिक्का डिसीज ऑफ ग्राउंडनट बहुत फेमस है, एक फंगस है सर्कोस्पोरा पर्सोनेटा, वो कॉज करता है, जो आपको नहीं पढ़ना फिलहाल अभी। तो सॉइल बॉर्न डिसीज में कल एग्जाम्पल याद कर लेना, और सॉइल के थ्रू होती है याद कर लेना। वाटर बॉर्न डिसीज में वाटर के थ्रू होने वाली बैक्टीरियल ब्लाइट ऑफ राइस याद कर लेना। अब बात करेंगे स्टोरेज ऑफ ग्रेन के बारे में कि भैया ग्रेन्स को हमें स्टोरेज भी तो करना है। क्रॉप को इम्प्रूव करने का एक तरीका क्या है? क्रॉप की वैरायटी यानी क्रॉप की यील्ड को बढ़ाने का तरीका क्या है? स्टोरेज ऑफ ग्रेन। ये यील्ड को इम्प्रूव करने का फोर्थ मेथड है। जैसे कि अगर हम स्टोर नहीं करेंगे तो जो क्रॉप हमारी होगी वो बेकार भी तो हो जाएगी। इतनी मेहनत करी, क्रॉप को ग्रो कराया, और चला उसमें कीड़े पड़ गए, घुन लग गए, कोई फ़ायदा होगा क्या? कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो स्टोरेज ऑफ ग्रेन बहुत ज़रूरी है कि हम कैसे स्टोर कर रहे हैं, यानी for getting seasonal foods regularly through the throughout the year are they are stored in the safe storage places, है ना। तो हम ताकि पूरे साल तक जो हमारा सीजनल फ्रूट है या सीजनल जो क्रॉप है उसको हम पूरे साल तक ले सकें, खा सकें, इसके लिए उसको स्टोर करना बहुत ज़रूरी है। सेफ स्टोरेज बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, safe storage. So cereals और food grains are stored at following three levels. तीन लेवल पे स्टोर किया गया है। पहला है एट प्रोड्यूसर फार्मर लेवल, दूसरा है इसे हम रूरल रूरल स्टोरेज भी बोलते हैं, गांव में जो प्रोड्यूसर यानी जो फार्मर होते हैं वो स्टोर कर लेते हैं। दूसरा एट द ट्रेडर लेवल, जो खरीद फरोख्त करते हैं, जो ट्रेडर्स होते हैं वो अपने पास बड़े बड़े गोडाउन्स में है ना फूड ग्रेन्स को रखते हैं इन द गनी बैग्स, बोरों में भर के। And at the F C I, food corporation of India, इसका हाल तो आप जानते ही हैं कितनी अच्छी तरह से फूड को स्टोर करता है, बारिश में अनाज सड़ता रहता है। तो food corporation of India level, this is done by the storing grains in the soils during the storage damage of the grains, है ना, and takes place by the following two main types of factors.
देखिए भैया, पहला है बायोटिक फैक्टर और दूसरा क्या है एबायोटिक फैक्टर। तो स्टोरेज ग्रेन को डैमेज करने के लिए दो फैक्टर हैं भैया, बायोटिक फैक्टर है और क्या है बताइए, एबायोटिक फैक्टर है। बायोटिक फैक्टर और एबायोटिक फैक्टर दोनों ही रिस्पॉन्सिबल होते हैं जो ग्रेन्स है उसको डैमेज करने के लिए, ठीक है ना भाई। चलो भाई, शांतनु बोल रहे हैं sir what is bacterial blight, sir what is tikka disease. भैया देखो टिक्का डिसीज, बैक्टीरियल ब्लाइट, ये ऐसे डिसीज हैं जो अलग अलग पॉजिटिव एजेंट कॉज करते हैं। सर्कोस्पोरा पर्सोनेटा एक फंगस होता है, वो कॉज करता है ग्राउंडनट की टिक्का डिसीज, जबकि बैक्टीरियल ब्लाइट ऑफ राइस ये आपका बैक्टीरिया कॉज करता है। इनके सिम्टम्स अलग अलग होते हैं, इसलिए डिसीज़ का नाम अलग अलग है। तो इनके कुछ सिम्टम्स होते हैं, ये वो डिसीज़ की बात है, ठीक है ना। जैसे कि स्पॉट्स पड़ जाते हैं बैक्टीरियल ब्लाइट पे, और टिक्का डिसीज़ में भी इसी तरह का प्रॉब्लम होता है, ठीक है ना। तो ये सारी बातें हो गई भाई। तो अलग अलग डिसीज़ के अलग अलग फीचर्स होते हैं, बहुत सारे डिसीज़ हैं, आप खाली नाम याद कर लो, आपके इतना सफिशिएंट है। अब हम जानते हैं भैया कौन से बायोटिक फैक्टर्स हैं जो क्रॉप को बर्बाद कर सकते हैं, जैसे कि इंसेक्ट हैं, रोडेंट्स हैं, एग्जाम्पल के स्ट्रिप्ड स्क्वायरल आती है, गिलहरी है क्रॉप बर्बाद करती है, घर में रहने वाले चूहे हैं, हाउस माउस है, आपके बैंडिकूट्स आते हैं, बर्ड्स हैं जैसे कि आपके पैराकीट बर्ड है, स्पैरो है, बुलबुल है, ब्लू रॉक पिजन है, क्रो है, ये सब क्रॉप्स को बर्बाद कर देते हैं। कभी कभी छत में गेहूँ फैलाओ धुल के, पिजन आ जाएंगे खाने, कौवे आ जाएंगे खाने, और भी बहुत सारे बर्ड्स आ जाएंगे खाने। माइट्स और बैक्टीरिया है ना, माइट्स और बैक्टीरिया भी, ये सब लिविंग एजेंट, तभी इनको क्या बोला, बायोटिक एजेंट बोला, लिविंग एजेंट बोला, क्योंकि क्रॉप को बर्बाद कर सकते हैं। दूसरा क्या है, abiotic factors such as moisture content and the temperature. तो जो मॉइस्चर कंटेंट होगा और जो टेम्परेचर होगा एबायोटिक फैक्टर्स का, वो उसकी बात हो रही है। तो पहला क्या है, इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर। क्या बताओ भाई, effect of temperature. The maximum growth rate of the insect is at the higher temperature at 30 degree centigrade to 32 degree centigrade. The microorganisms and the enzymes are most active at 30 degree centigrade to 40 degree centigrade. ये बात याद कर लेना। Therefore, the food grains or materials should be stored at lower temperature below 30 degree Celsius, uh, centigrade. इसलिए एबायोटिक फैक्टर से, मॉइस्चर से बचा के रखना चाहिए और फूड ग्रेन को लो टेम्परेचर पे भी स्टोर कर सकते हैं, अच्छा तरीका है। हम बात करते हैं इफेक्ट ऑफ मॉइस्चर के बारे में कि मॉइस्चर का इफेक्ट क्या होता है। जब ज़्यादा अमाउंट में मॉइस्चर प्रेजेंट होती है तो फूड ग्रेन जो होते हैं उनमें उसका जो रेट ऑफ डीके है वो बढ़ जाता है। ये थोड़ा याद करना पड़ेगा, ठीक है ना बच्चा लोग। हाँ, तो जो रेट ऑफ डीके है उस फूड का वो बढ़ जाएगा मॉइस्चर कंटेंट की प्रेजेंस में, and cause by the micro organism, fungus वगैरह ग्रो कर जाएंगे, बैक्टीरिया वगैरह ग्रो कर जाएंगे और वो चीज़ खाने की जो फूड आइटम होगा, फूड क्रॉप होगी, वो सड़ने लगेगी।
Another disadvantage of the presence of greater moisture is that it increases the size of the food grains. ये फूड ग्रेन्स की साइज को इंक्रीज करता है, due to which these grains require more space. जब मॉइस्चर होगा तो उनका साइज इंक्रीज करेगा, वो फूलेंगे। जैसे स्प्राउट्स होते हैं फूलते हैं, छोटे से होते हैं, पानी में डालो फूल जाते हैं रात भर में, उनका साइज बढ़ेगा मॉइस्चर की वजह से, तो क्या होगा बताओ भाई, उनमें ग्रोथ होगी, तो इसकी वजह से वो ज़्यादा ज़्यादा स्पेस ऑक्यूपाई करेंगे, ये भी नुकसान है। अब बात करते हैं इफेक्ट ऑफ ह्यूमिडिटी की। अगर ह्यूमिडिटी बढ़ जाएगी तो भी दिक्कत है भाई, ह्यूमिड कंडीशन यानी कि नमी बढ़ जाएगी, द उमस जिसको बोलते हैं हिंदी में। The rise in the temperature of the stored food grain due to the growth of the molds and the fungi. Temperature या ह्यूमिड कंडीशन बढ़ने के साथ साथ फंगस की ग्रोथ भी बढ़ती है, तो मोल्ड और फंजाई की ग्रोथ उस क्रॉप पे बढ़ जाएगी और germination of stored food grain takes place. High humid condition में सीड का जर्मिनेशन भी हो जाएगा, है ना। इसे बोल देंगे वेट हीटिंग और डैम्प ग्रेन हीटिंग बोल देंगे, जिसकी वजह से वो सीड या सीडलिंग्स जो होंगी वो ग्रो करने लगेंगी, ठीक है ना भाई। Now preventive and control measure की बात करेंगे बच्चों। प्रिवेंटिव और कंट्रोल मेजर क्या होता है? पहला ड्राइंग, सीड्स को ड्राई कर लो सन में, सन में जो सन होता है ना सूरज, उसमें ड्राई कर लो, सुखा लो, तभी धो के गेहूँ लोग सुखाते हैं ना, उसके बाद पिसवाते हैं। तो all the sun dried food grains are allowed to cool to the room temperature before storing them, and on commercial basis mechanical dryers with the hot air is use. जब कमर्शियल लेवल पे आते हैं, बड़े लेवल पे आते हैं, तो बड़े बड़े ड्रायर्स यूज होते हैं, मैकेनिकल ड्रायर्स होते हैं जो सुखाने काम करते हैं। क्लीनिंग की बात करते हैं, जो ग्रेन्स हैं उसको एग्रीकल्चरल जो प्रोड्यूस आया है उसको प्रॉपरली क्लीन करना चाहिए। तो जो भूसा या पेड़ पौधे जो मिले हुए मिट्टी विट्टी उसको साफ होना चाहिए बिफोर they are storing, ताकि कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म्स का अटैक ना हो जाए वहाँ पर। And they should be filled in the new gunny bags before keeping in the godowns. तो गोडाउन में रखने के पहले उनको नए नए गनी बैग्स में रखा जाए, भरा जाए, है ना। एंड वेयर हाउस और स्टोर हाउस में जहाँ पे उनको रखना है उसके पहले ही उनको हम अच्छी तरह से गनी बैग्स में पैक कर लेंगे। अगला क्या है? सेफ एंड प्रॉपर डिस्पोजल या सेफ एंड प्रॉपर स्टोरेज। उनको जहाँ पे भी स्टोर कर रहे हैं, आपके लार्ज आपके लार्ज स्केल पे जो साइलोज बने होते हैं वहाँ पे यूज़ करते हैं। जो साइलोज होते हैं बहुत ही बड़े और टॉल सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर्स होते हैं, वहाँ पे उनको ग्रेन को स्टोर कर सकते हैं। केमिकल कंट्रोल की बात करेंगे तो कुछ हमने गनी बैग्स में क्या कर दिया, पेस्टिसाइड सॉल्यूशन को स्प्रे कर दिया। जब पेस्टिसाइड सॉल्यूशन को स्प्रे कर देंगे तो जो गनी बैग्स होंगे जिसमें फूड होगा, ठीक है ना, वो प्रॉपरली सेफ रहेगा। मैनुअल स्प्रे कर सकते हैं किसका, या मैकेनिकल स्प्रे कर सकते हैं B S C benzene hexachloride का, जिसे गैमेक्सिन भी बोलते हैं, या मेलाथियन। तो आप बी एस सी का यूज़ कर लो चाहे मेलाथियन का यूज़ कर लो, इन दोनों में से किसी का भी यूज़ कर सकते हो। और आप जो है, ठीक है ना, यूज़ कर सकते हो। फ्यूमिगेशन एक अनदर मेथड होता है जिसमें हम पेस्टिसाइड का यूज़ करते हैं ताकि इंसेक्ट्स को डिस्ट्रॉय कर सकें, टॉक्सिक फ्यूम्स का फॉर्मेशन करके। फ्यूमिगेशन में टॉक्सिक फ्यूम्स बनाई जाती हैं, इन्हें हम फ्यूमिगेंट्स बोलते हैं। जो फ्यूमिग जो फ्यूमिगेंट्स होते हैं वो फ्यूमिगेशन में यूज़ होते हैं ताकि टॉक्सिक फ्यूज फ्यूम्स बन सकें और हम यूटिलाइज कर सकें। इस तरह से ये हमारा जो लेक्चर था ये फिनिश हो चुका है class 9th का, इंप्रूवमेंट इन फूड रिसोर्सेज का। हमने क्रॉप की स्टोरेज, उसके प्रॉपर डिस्पोजल की बात की, कैसे इसको स्टोर करना है। नेक्स्ट क्लास में तैयार रहिएगा, हम नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलेंगे आपके साथ बहुत जल्दी। हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सो मच बच्चों, पढ़ते रहिए, सीखते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। थैंक यू सो मच, ठीक है ना। चलिए।